तो दोस्तों चलिए यहां पर बात करेंगे वर्ल्ड का नमबर वन फेंटेसी अपलिकेशन ड्रीम 11 ने लाया है नियू अपडेट अगर जदी आपकी टीम परफोर्मेंस नहीं भी करता है तो आपको यह खूज देगा पैसा कैसे देगा पैसा क्या है सेप्टी सिल्ड यहां पर जो नया अपडेट आया है इनके बारे मैं आप लोगों को बताऊंगा आप लोगों का बहुत सारा मेसेज आ रहा थे भईया इनके बारे में बताया जाएं इतना ही नहीं IPL के टाइम पे भी आया था यह ओफर और बहुत स देखा जाए अप्लिकेशन कहना क्या चाता है अगर जदी आप हार भी जाते हो तो आपको 20 पर रुपिये केस बोनस मिलेगा इनका नियम क्या है सारा कुछ हम लोग समझेंगे लेकिन एक चीज बता दू कि अगर जदी आप हमेशा प्रोफिट बराना चाते है और सेलेक्ट का ओर ले जाया जाता है तो मेरे भाई यह हमारा टिलिग्राम चैनल लगतार यहां पर वीनिंग होती है वीनिंग की ओर ले जाया जाता है बस भगवान का थोड़ा सा लग चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर कोमेंट फर्स्ट जो तो म अरिजिनल चैनल पे चले आओगे बिलकुल फिरी टिक पुरवाइड किया जाता है परायम से बचो जितना हो सके गाली देने का परियास करो परायम वाले को एक चीज़ है बहुत सारे लोग करते हैं भाया परायम में इतने पैसे लेकर हरा दिया ब्लोग कर देता है जो दारी के लिए इनका कहना क्या इस पर आपको किलिक करना है टर्म एंड कंडिशन सारा यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर देख सकतो सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है केप्टन और भीसी के उपर यह 20 रूपी आपको मिलेंगे यहाँ से सारा पर आपको किलिक करोगे सारा अगर जदी कोई मेच आप खिलते हूँ, सारे मेच यूज नहीं होगे, कुछ सेलेक्टेड मेच होगे, जिसमें मेगा कॉंटेस्ट बड़ा वाला जीयल जो होता है, वो भी फर्स्ट जीयल होना चीए, जैसे उन्चांस रूपिय वाले एक करोर रूपिय वाले आते हैं, सेले करोर रूपिय वाले जो सीरीज का बड़ा जीयल दिया गया है, जो भी मेच में ये सेफ्टी सील्ड लागू रहेगा, वो अपडेट मैं कर दूँगा हमारे टेलिगराम चैनल पे, तो उस पे अपने कॉंटेस्ट जवान किया, उन्चांस रूपिय वाले चलो, ये मेगा कर लिया, मेच खत्म होने के बाद आपको जो उन्चांस में उन्चांस मिलना चे वो भी नहीं मिल रहा, एक करोर तो दूर की बाद, वीनिंग जोन से आप अगर जदी बाहर हो गए हो मेरे भाई, तो ये देखा जाएगा, अगर जदी आपका केप्टन, 15 पोंट से कम दिया गया है, दूसरा, वीसी, अगर जदी आपका 15 पोंट से कम, यानि साड़े 22 पोंट से कम दिया गया है, तो आपको 20 रुपया केस बोनस मिलेगा, कब, जब मेच का रेजल्ट घोसित कर दिया जाएगा, आपका कंडिशन की केप्टन भाईस आपका नहीं चला है, केप्टन न आपको लगाना होगा, तिसरा चीजा कि वीनिंग जोनस आपको बाहर और केप्टन भीसी जो 15 पोंट है, उनसे ज़्यादा नहीं देना चीए, तिसरा चीजा कि आपका एकाउंट भेरिफाय होना चीए, डरी मिलेबन के लिए, मैं हमेसा अपने यूजर्स को कातना हो, डरी यूजर्स को पता है, फिर भी किनी को पता नहीं, तो इंस्टागराम का आइडी लिंक दिया गया, आप महां से मेसेज करना, मैं वहां पर सारे लोग कर रिपलाई भी देता हूं, वो भी बेतर तरीका से, तो केप्टन भीसी का लोजिक तो आप लोगों ने मेरे भाई समझ अब दूसरा और तिसरा जो पॉइंट है कि वो एक आता है मैंड में सवाल, अगर जदी मैंड ने किसी मेच को खेला, और वो मेच केप्टन भीसी ने 15 से कम दिया और होने के बाद मेच ओबेंडेड हो गया, फिर भी आपको 20% केस बोनस मिलेगा, जो मेच पे रहेगा, दू उनके अधार भी आपको जो भी 70% का ओफर है 20 रुपिय केस बोनस वो आपको दे दिया जाएगा, याने विनिंग जोन से बाहर होना, हारना, और केप्रन भाज का नहीं चलना, इसके लिए आपको 20 रुपिया जरूर देने का परियास कर रहा है, सबसे नमर वन अप्लिकेश की बस की बात ने, तो ड्रीम लेबन नमर वन है और रहेगा, एक और आप लोगों के माइंड में सवाल आ रहा हो, कि अगर जदी मुझे बोनस मिल गया, तो वो बोनस कब तक यूज करता है, इनका वेलिडिटी जो 14 डेज तक होता, अगर जो 14 दिन का अंदर इस बोनस को आगे भी आप यूज कर सकतो, लेकिन इसी तोर पिया की नियाम के अधार पे 14 डेज ही होता, उन्हें पहले आपको समाप्त कर रहे ना, फिर इनका नाबू ठालोगे, तो मेरे भाई आसा करते हैं, आप लोगों को मैं समझाने का पर्यास किया, फिर भी आगर जदी डाउट कर रहे होंगे, तो इसी वज़ा से मैं यहीं चाहूँगा कि सारे लोगों पे सर्शति मा की भी खिरिपा बनी रहे, आप निरंतर दिन आगे बलो, जब बलदस्त प्रोफिट करो, जहां तक हो सके हमारा भी साहिता आपके पास रहेगा, लेकिन भाया जो चीज फिरी में हो परायाम लेने का परियास मत करना, मैं हमेसा चाहता हूँ हमारी टीम से मत खेलो, हमारा बात मत वानो, लेकिन एक चीज मैं यहीं बोलूँगा कि गलत रहा पे मत चलो, खुद से खेलो, खुद से आप एक एक रुपिय की आहमियाद समझ रहा है, वो एक रुपिया ही उनको एक करोड की ओर भी ले जा रहा है, तो यहीं मैं चाहूँगा आप अपने पैसे की जिम्मेदारी करें, किसी के बाकावे, किसी के बड़े विनी को देखकर, आप भी उनके तरह इन्वेस्ट मत कर देना, तो चलिए अपने वीडियो के हैं समात करते हैं, मेरे प्यारे भाई धन्यवाद